दोस्तो आज की स्टोरी जो है ना उसमें एक बहुत बड़ा सक्सेस मंद्र है किरपया वीडियो को आकरे तक जरूर देखेगा दोस्तो एक रेलवे स्टेशन पर एक गाड़ी आकर रुखती है और पास ही एक लड़का पानी बेशते हुए महां से निकला इतने में एक सेड़ जी ने पुकारा ओए लड़के लड़का दोर तो वो सेड़ जी के पास पहुँचा एक गिलास पानी का बहरा हुआ लेकर सेड़ जी ने कहा कितने का दिया लड़का बोला पचीस पैसे सेड़ जी सेड़ जी बोले पंद्रेगा कर दे लड़का अपने मुह में एक मुस्काम दबाकर वहां से निकल गया और जो पानी उसने निकाला था ग्लास में वापस से घड़े में डाल दिया ये सब वही उस डिब्बे में एक महात्मा जी बैठे हुए देख रहे थे वो ट्रेन से उतरे और लड़के के पास जाकर पूछा कि एक बात बता तू मुस्कुराया क्यों लड़का बोला क्योंकि सेट जी को पानी चाहिए ही नहीं था उन्हें तो बस रेट पता करना था इस पर महाराजी ने पूछा तुझे कैसे पता उन्हें प्यास नहीं लगी थी इस पर लड़के ने क्या खूब जवाब दिया कि जब प्यास लगती है न साहब तो इंसान कीमत और दाम नहीं पूछता वो पानी पी जाता है और फिर कहता है पताओ कितना देना बनता है यह च्छोटी सी स्टोरिस में बताती है कि जिनने सच में कुछ पाना होता है वो वाद वेवाल आर्गोमेंट्स में ना उलचकर अपने काम में लगे रहते हैं अपने आपको बिजी रखते हैं जो अपने पास समसादन हैं उनका बेस्ट उप्योग कैसे कर सके इस पर ध्यान देते हैं लोगों दोवारों मजाग बनाने पर उनके दोवारों भला भला कहने पर भी वो रुकते नहीं हैं बलकि उसका मोटिवेशन बना लेते हैं और कभी भी अपनी पमियों को नहीं बलकि अपनी स्ट्रेंट्स को बहतर से बहतरी इन कैसे बना सके इस पर काम करते हैं दोस्तो अगर ये गहरी बात समझ आई हो तो इस वीडियो को जितना हो सके उतना लाइक कीजिए और अपने हर दोस्त के साथ फेस्बुक पर वर्टसेफ पर हर जगे जरूर शेयर कीजिए और हाँ चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए लालवन के सब्सक्राइब बटन को दबा कर और बैल आइकन को जरूर दबा देना ताकि motivation की notification आपको समय से मिलते रहे और सबसे important बात कोई है या नहीं मैं आपके साथ हमिशा हूँ Be happy, stay motivated